हेलो फ्रेंड्स राध राधे कैसे हैं आप सब लोग आई होप सभी अच्छे होंगे तो पूनम चोद्री ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है और आज मैं अपने ब्लॉग की स्टार्टिंग कर रही हूं मॉर्णिंग से साड़ साथ हो गए हैं दक्ष को स्कूल भेजने के लग ग riding और अपनी चाय पीने के बाद में आज साफ़सफाई में लग गई हूँ तो साफ़सफाई कुछ इस से भी है क्योंकि घर में एक पूझा भी है और ढूसरा घर में कुछ गैस्ट भी आने वाली हैं तो कुछ खास गैस्ट ऑनने वाले हैं तो इसलिए तोरु मैं थ पूझे लगती हैं मुझे रहता है कि नहाने से पहले पहले सफाई कर लो गर की तो वह सही रहता है फिर बाद में अपना नहा के पूझा पाड़ करके नाश्ता बनाना है तो मेरे घर में आने वाली है मेरे नंद की बेटी जिसकी अभी फैब में शादी हुई थी तो वो भी आई नहीं थी तो फर्स टाइम आ रही अपने हजबेंड के साथ तो थोड़ा घर को मैं सही कर रहे हूँ अच्छा भी लगता है कि घर में कोई गैस्ट आए तो हमारा घर साप सुत्रा रहे बच्चों की रूम की सफाई करने के बाद मैं आगे थी अपने रूम में और इधर आके भव्या लेट गी थी मैंने का चल तू धर जा मुझे अपनी रूम की सफाई करनी है डस्टिंग तो म बहुत अच्छी फोटो लगते मुझे यह तो आज मैं आपको अपने कुछ गिफ भी दिखाऊंगी जो कि मैंने बहुत समाल के रखे हुए हैं जो मेरे हजबेंड ने मुझे दिये थे एक तो यह मुझे ग्रीटिंग कार्ड फस्स गिफ्ट है मेरे हजबेंड के तरब से मेरे हजबेंड ने गिफ्ट दिया था मुझे पहला गिफ्ट है यह तो बहुत अच्छा लगता है मुझे यह मैंने इसे समाल के रखा हुआ है यह मैं जहां जॉब करती थी मेरे हजबेंड ने मुझे पहुचवाया था मेरे ऑफिस में पाइपोस्ट तो यह नियू यह का गिफ्ट था और यह जब मारे इंगेजमेंट थी जिस दिन तो उस दिन यह मुझे गिफ्ट किया था अपना अपने ही फोटो बना के दिये थे यह कलर फोटो प्रिंट निकालके तो यह भी मुझे बहुत अच्छा लगता यह ज़रा यहां से लूज हो गया अब लगता नि क्योंकि मैंने कई लोगों से सुना था कि पपीते के पराठे बहुत टेस्टी लगते हैं और हैल्दी भी होते हैं और आज कर जैसे डेंगू चल रहा तो डॉक्टर भी जाद से जाद पपीता खाने के लिए बोल रहे हैं तो फिर मैंने आज पपीते के पराठे ट्राइ करे जो कि सबको बहुत पसंद आये, ऐसे ही बनते हैं, जैसे मूली के पराठे बनते हैं, पहले मैंने पपीते को घिस लिया, फिर थोड़ा सा दो चमच बेसन भी मैंने अलग भून लिया था, तो पपीते को घिसने के बात मैंने थोड़ा सा उसको फ्राइ कल लिया, हलका सा तेल जीरा डालके और उसमें फिर उपर से बेशन डाल दिया और सारी मसाले आइड कर दिये फिर उसको ठंडा गर के बस जैसे मूली के पराटे बनते हैं भरके फिर मैंने बहुत बनाए तो सब को बहुत अच्छे लगे चलो ट्राइं करते हैं हम भी कैसे लगते हैं तो मुझे मू भूक भी लग रही थी तो भव्या को चाय के लिए बोला फिर हम पराटे बनाने के बाद हम दोनों ने नाश्टा क्या तो पराठे तो बिसे भर्वा पराठे तो सभी अच्छे लगते हैं यसे मूली के पराठे मुझे ये अच्छे नहीं लगते हैं पर यह है कि अगर मूली को भून के बनाओ तो उसमें महक नहीं आएगी तो अब भव्या बना रही है चाय जब भव्या घर पे रहती और मैं काम को मेरा लेट हो जाता है तो चाय मैं से ही बनवाती हूँ कि चल चाय बना दे फिर दोनों नाश्टा करेंगे तो भव्या को मैंने चाय बनाने के लिए बोल दिया कि चलो भी चाय बनाओ बाकी सबको नाश्टा करा दिया था मम्मी पापा सबने नाश्टा कर लिया था हम दोनों ही रह रहे थे तो फिर अब चाय बनीती है और आज तो मैं बैसे भी फूल डे बिजी रहने वाली हूँ क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा काम है और मार्केट के काम भी है और मार्क भी है तो फिर पूरा दिन बिजी रहना है आज तो अब पहले नाश्टा करते हैं फिर उसके बाद और काम करते हैं ऑच बहुत सारे बैड की बैड़केट भी धुल डाली मैंने क्योंकि कल कोई हैं ऐने वाले हैं गेस्ट तो मैंने साथी बैशिर उतार दी थि और मोता इसा होता है जब बैशिर धुलनी हो तो बारिश जरूर होती है तो बारिश भी हो एलए थी पर दो पैर से मोहसम खोल गया तो पर मैंने बैशिर धूल दी थी, तो मैंने अपनी रूम में बैठ बिचा दी है फिर उसके बाद मैं और मम्मी आ गए थे मैं मम्मी और पृती इदी हम तीनों आज आ गए थे मार्केट में कुछ उनके लिए गिफ्ट भी लेना था और फिर इदर भव्या गौरी के लिए हमें एक ट्रेस भी बनवानी है तो उसके लिए हम कपड़ा देखने आ गए थे और ये सूट प्रिती इदी को बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा था उनको ये वाली शॉप जो है ना दीदी को नहीं बता थी तो फिर मैंने उनने बताई आज कि यहाँ पर कटपीस और जैसे की कपड़ा लेना हो किसी पसी चीज का उनिस्टिच कपड़ा सूट बनवा ना हो तो इहां हर तरह का कपड़ा मिलता है बहुत अच्छे मिल जाता है तो फिर हम यहाँ पर देखने आ गए थे और हमने भव्या considering के लिए एक सूट का कपड़ा लिया दो नुकली सेम लिया है वह आपको बाद में दिखेगा तो दीदी को यह सूट पसंद आ रहा था तो उन्होंने यह सूट भी लिया है आज कल लैस वाले सूट चल भी रहे हैं तो हम साड़े बार बज़े मार्केट आ गयते कि जल्दी से फिर दोपर के खाने का टाइम हो जाता तो पहले मार्केट कर लेते हैं और मम्मी को भी कुछ लेना था तो आज हम तीनों देवरानी जिठानी और सासुमा तीनों मार्केट आई थे बहुत कम ऐसा होता है कि हम तीनों एक साथ मार्केट आएं क्योंकि घर पे किसी ना किसी करहना जरूरी होता है घर पे कभी दूद वाला कभी कोई ना कोई आता रहता है तो हम तीनों में से एक ना एक तो घर पे रहता है मम्मी तो जरूर रहती है तो आज मम्मी भी हमारे साथ आगी थी साफ सफाई करने के बाद और ब्रेड शीट बिचा दी थी मैंने तो मेरा रूम कुछ इस तरह का लग रहा था आज सब समान अपनी जगह सैट था तो सही ही लग रहा था तो और बहार की सफाई और एहर वह Mawnning मी कर जांगी को डाइनिंग टेवल साफ करना के है अब देखू डाइनिंग टेवड समान हमेशा ही थना हमेशान भायरा रहता है मैं कितना ही ड़ते रहाए SAY तना पर पानी की제를 etawn थ सबसे पहले उठके इसको ही करनी है मुझे और ड्राइंग रूम की और बैट शीट रहेगे सिर्फ वही रहेगे बाकी तो मैंने सब धूल डाली है तो सुबह उठके पहले इसका कवर चेंज करूंगी बच्चों के रूम की भी बैट शीट बदल डाली है चेंज कर दी पर बच्चों का यही रहता है फिर शाम की समय हम आ गए थे दी दी मैं और बच्चे आ गए थे भव्या गोरी का सूर्स ने देने आए थे तो फिर वहीं पास में एक शेक की शौप है इस पर बहुत अच्छे शेक मिलते हैं और जूस तो आज हम यहां अपना शेक पी नहीं लि पर भी चलेंगे महां भी कुछ अच्छा होता है तो ट्राइ करते हैं तो फिर आ गयते हम जूनियो तो यह देखो आज मेरा फूल डे मार्केट में और घर के काम में ही निकल गया आज मेरी मेरी हालत आज खराब हो गई थी पूरा दिन इतना बिजी सेड्यूल रहा और अब पेड़ी तो गरमी भी खतम नहीं है सड़ी तो कलक्षन तो पसंद आता है मुझे जूद्यो का और भव्या के मोस्टली कबडे में यह인이 से ले लेती हूं मैक्स में मुझे इतनी पसंद यले अतं हैcion में मैक्स वैसे बच्चों की कपड purity ले हैं और मैक्स में तो नहीं है और यह पसंद आ रहा था गौरी को बहुत अच्छा लग रहा था तो गौरी ने ये लिया है और भव्व्या ने इसी टाइप में ब्लैक लिया है तो फिर आगे थे हम शॉपिंग करके दक्ष पानी ले ले अपना तो अब मैंने किचन का काम खतम कर दिया है पानी ले ले मैं मार्केट से पोरे नो बजे आई थी और फिर जल्दी से आके दाल में तड़का लगाया और फिर आट अगून के फिर एक दूम से रूटी बनाई और सबको खाना दिया फिर उसके बाद किचन का काम के किचन की सफाई करने के घूं सारे किचन साफ कर दिये और ए और ये सुबह के लिए राजमा भी हो दिया है और सुबह को बने गा राजमा चम्मच भर के ले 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 ना ठीक है किचन की लाइट बंद कर दे ना तो आज मेरी हालत हो गई है खराब सुबह उठ गई थी पोने चार की करीब क्योंकि मेरे अजबन को जाना था कहीं ऑफिस के काम से कहीं बाहर जाना था तो इसलिए मैं पोने चार बजे उठी थी उनको उठके पहले घर में जाडू लगाई फिर उनको चाय दे के तब थोड़ देर लेट भी गई थी उनके जाने के बाद पर फिर उठ गई थी दक्ष को नाश्ता देना था इसको दक्ष को स्कूल जाना था भव्या को नहीं तो अब 6 बजे से आज मैं पोरा दिन अब 10 बूजा भी है तो इसलिए मैं पूरे हपते बिजी रहने आ लिए हूँ और आज तो कुछ जादी थकान हो गई है और अब हम सोते हैं तो मिलते हैं आपको नेक्स ब्लॉग में तो आप मेरे ब्लॉग को देखिए और लाइक कीजिए और स्रस्क्राइब कीजिए मेरे चैनल क मिलते हैं नेक्स ब्लॉग में बागाई